जी हाँ दोस्तों, आप किसी भी एलईडी प्लेट में लगे smd led को बैटरी के थ्रू चेक करके जान सकते हैं कि कौन सा smd led कितने वाट का है और कितने volt का है। लेकिन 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 इससे पहले आपको smd led से जुड़े कुछ खास जानकारियां हैं जिसे जानना और समझना बेहद जरूरी है, तभी आप किसी भी smd led की वाट और volt को पता कर पाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे न्यू चैनल electrical search पर विजिट नहीं किया तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर हमारे न्यू चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम smd led से जुड़े कुछ खास जानकारियां हैं जिससे पहले आपको समझा देते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। दोस्तों हमारे पास 9 watt का एलईडी बल्ब है और इसमें टोटल 9 एलईडी लगा हुआ है। तो दोस्तों मान लो इसमें का एक smd led 1 watt का है तो उस 1 watt की smd led को जलाने के लिए हमें 3 volt की आवश्यकता होता है। और दोस्तों मान लो इसमें का एक एलईडी 2 watt का है तो उस 2 watt की smd led को जलाने के लिए हमें 6 volt की आवश्यकता होगा। और दोस्तों मान लो इसमें का 3 watt का smd led लगा हुआ है तो उस 3 watt की smd led को जलाने के लिए हमें 9 volt का जरूरत पड़ता है। यानी कि दोस्तों इसमें smd led का जितना वाट होता है उससे 3 गुना हमें volt की आवश्यकता होता है। दोस्तों आप इस बात को याद रखिएगा और अच्छे से समझिएगा। तो दोस्तों अब मान लो इसे बैटरी से आपको चेक करना है कि कौन सा एलईडी कितने volt का और वाट का है, तो आपको क्या करना है, किसी भी सर्किट प्लेट में लगे smd led को सबसे पहले आपको 3 volt की बैटरी से चेक करके देखना है। अगर 3 volt की बैटरी से आपका smd led glow करता है तो वह 3 volt की smd led होगा और उसे वाट में समझे तो वह 1 watt का एलईडी होगा। और इसी तरह से आपको आप अगर 6 volt की बैटरी से smd led glow करता है तो वह 6 volt का smd led होगा और उसे वाट में कन्वर्ट करें तो वह 2 watt का smd led होगा। और अगर दोस्तों मान लो कि कोई smd led है वह 3 volt से नहीं जलता है, 6 volt से भी नहीं जलता है, वह 9 volt की सप्लाई देने पर जलता है, तो इसका मतलब वह smd led 3 watt का होगा और उसे volt में कन्वर्ट करें तो वह 9 volt का वो smd led होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इस बैटरी के थ्रू smd led को चेक करके जान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास 3 अलग अलग वाट का यहाँ पर एलईडी प्लेट है बल्ब के साथ। तो सबसे पहले दोस्तों जैसे कि हमें चेक करना है कि कौन सा smd led कितने वाट का है और volt का है, तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें मिनिमम volt volt से चेक करना है। यानी कि आपको डायरेक्ट 9 volt की बैटरी से चेक नहीं करना है, आपको पहले 3 से स्टार्ट करना है, आपको 3 की बैटरी से और 6 से, उसके बाद 9 से। तो दोस्तों हम यहाँ पर 9 volt का बैटरी भी ले लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस एलईडी प्लेट को लेंगे और इसे तीन वोल्ट की बैटरी से चेक करेंगे। हम यहाँ पर दो सेल को सीरीज में जोड़कर तीन वोल्ट की बैटरी बनाए हैं। तो हम सबसे पहले इस बैटरी के थ्रू एलईडी को चेक करें। तो इस तरह से नहीं जल रहा है तो हम टर्मिनल को इसको चेंज करके देखते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं इस तीन वोल्ट की बैटरी है उससे हमारा एलईडी नहीं जला, यानी कि दोस्तों ये जो SMD led है वह तीन वोल्ट से ज़्यादा की है, एक वाट से ज़्यादा की है। तो आपको यहाँ पर डायरेक्ट नाइन watt की 9 volt की बैटरी से चेक नहीं करना है, आपको बढ़ाते हुए चेक करना है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर छः वोल्ट की बैटरी से चेक करके देखें। तो हमारे पास दूसरा सेट है तीन वोल्ट की बैटरी का, तो हम इन दोनों सेल को सेट है उसे जोड़ दें, छः वोल्ट की बैटरी बना दिए हैं। अब हम चेक करके देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हम इस SMD led में छः वोल्ट की सप्लाई दे रहे हैं तो हमारा SMD led glow कर रहा है। इसका अर्थ यह हुआ दोस्तों कि इसमें जो SMD led लगा हुआ है वह छः वोल्ट का है और उसे वाट में समझे तो यह दो वाट का SMD led है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चेक करके जान सकते हैं कि कौन सा सर्किट प्लेट में जो एलईडी प्लेट में लगा SMD कितने वाट का है और वोल्ट का है। अब दोस्तों हम अगला एलईडी प्लेट में जो एलईडी है उसे चेक करते हैं। तो हम सबसे पहले तीन वोल्ट की सप्लाई देकर ही चेक करेंगे। तो हम यहाँ पर तीन वोल्ट की सप्लाई देकर चेक करते हैं। तो हम यहाँ पर इसका जो टर्मिनल है उसे चेंज करके चेक करेंगे यहाँ पर। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर इस चेक करके देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें का जो SMD led है वह तीन वोल्ट की सप्लाई देने पर ग्लो कर रहा है। इसका अर्थ यह हुआ दोस्तों कि ये जो SMD led है वह तीन वोल्ट की है और इसे वाट में समझे तो यह एक वाट की SMD led है। तो दोस्तों इस तरह से आप जान सकते हैं कि कौन सा एलईडी कितने वाट का है और वोल्ट का है। तो अब इसके बाद दोस्तों हम अगला जो एलईडी प्लेट है उसमें चेक करेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ पर भी तीन वोल्ट की सप्लाई देकर ही चेक करेंगे। तो इस तरह से हमारा एलईडी ग्लो नहीं करे तो हम इसका टर्मिनल है उसे चेंज करके देखते हैं, फिर भी हमारा SMD led glow नहीं कर रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें छः वोल्ट की सप्लाई देकर देखेंगे। तो हम इन दोनों सेट को यहाँ पर सीरीज में जोड़ देते हैं। अब हम अब हम यहाँ पर चेक करके देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो SMD led वह ग्लो नहीं कर रहा है, तो हम इसका जो वायर है उसे पलटी करके चेक करते हैं। यहाँ पर भी हमारा जो SMD led glow नहीं कर रहा है, यानी कि दोस्तों ये जो SMD led है वह एक वाट का नहीं है ना दो वाट का भी नहीं है, क्योंकि छः वोल्ट की सप्लाई देने पर भी ग्लो नहीं कर रहा। तो अब हम यहाँ पर नाइन वोल्ट की सप्लाई देकर इस SMD led को चेक करेंगे। तो चलिए हम इसे नाइन वोल्ट की बैटरी के थ्रू चेक करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हम इस SMD led में 9 volt की सप्लाई दे रहे हैं तो प्रॉपर ग्लो कर रहा है। इसका अर्थ यह हुआ दोस्तों कि ये जो SMD led है वह 9 volt की है और इसे वाट में समझे तो यह तीन वाट की है, क्योंकि दोस्तों एक वाट की SMD led को जलाने के लिए हमें तीन वोल्ट की जरूरत पड़ता है, यानी कि वाट के हिसाब से तीन गुना हमें वोल्ट की जरूरत पड़ता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह जानकारी बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।